हेलल दोस्तों मैं सौरोंबली का आप सभी का वाइफाइ स्टेडी स्टूडियोज में स्वागत करता हूँ दोस्तों DRDMTS 2020 के लिए करंटफेर की क्लास रात के 12 बजे लाइव हो जाती है तो आप इस कलास का टाइम नोट कर लिजे और रेगुलर इन वीडियोज को फोलो करना स्टार्ट करिए यहाँ पर मैं आपको डेली करंटफेर के टोप 25 MCQs कवर कराता हूँ जो की एकजाम के पॉइंट वी से काफ़ी इंपोर्टेंट होते हैं तो आप एक भी पार्ट को मिस मत करिए अभी हम ओक्टूबर मन्त की करंटफेर कवर कर रहे हैं गाइस अगर आप अनकेडमी पर कोई भी सब्सकिप्शन जोइन करते हैं किसी भी कैटेगरी में SSC में, बैंक में, रेल्वे में, UPSC, DRD, डिफेंस में तो आप सोरब 11 रेफरल कोड यूज करिए, इससे आपको डिसकाउंट मिलेगा फीस में और जितने भी एजुकेटर अनकेड में पढ़ाते हैं, उन सभी की क्लासीज और कोर्सीज आप देख पाएंगे तो चलिए, सुरू करते हैं आज की क्लास को, और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में सेर करना और इस वीडियो के अंत में ये भी बताना है कि आज की वीडियो में आप कितने कोशन सही कर पाएं है आज की वीडियो का हमारा पहला कोशन है किस राज्य के मुख्य मंत्री ने HDFC बैंक के परगती रत का सुभारम किया है दोस्तो इसका सही आंसर रहेगा हिमाचल परदेश के मुख्य मंत्री ने यानि की ओप्षन रहेगा D. Right Answer परगती रत हिमाचल परदेश के विबिन हिस्सों में जाकर लोगों को वित्य और डिजिटल साक्सरता परदान करेगा ये भी आपको याद रखना है चलिए नेक्स कोशन पर आते हैं नेक्स कोशन है परियवरन के अनुकूल ग्रीन पटाको को लॉंच किया गया इसे किस ने विक्सित किया है दूस्तों इसका सही आंसर क्या रहेगा बिल्कूल इसका सही आंसर हैगा C.S.I.R. ने यानि की ओप्षन रहेगा B. Right Answer इसकी फिल्फॉर्म है Council of Scientific and Industrial Research ये भी आपको याद रखना है चलिए नेक्स कोशन पर आते हैं सोद करताओने किस सागर में Greenland के आकार का एक महादीब Greater Andrea की खोज की है Greater Andrea की खोज की है दोस्तों इसका सही आंसर हैगा बिल्कुल भूमध्य सागर में यानि की ओप्षन C. Is the right answer ये है महादीब उत्री अफ्रीका से अलग होकर करीब 14 क्रोड वर्स पहले भूमध्य सागर में डूप गया था ये आपको याद रखना है चले नेक्स्ट हमारा कोशन आता है भारत का पहला फ्लोटिंग बास्किट बॉल कोर्ट किस सहर में सुरू हुआ दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा मुंबई में यानि की ओप्षन रहेगा ए रैट आंसर इसे नेशनल बास्किट बॉल एसोसेशन यानि की एन बी ए द्वारा बनाया गया है ये भी आपको नोट कर लेना है नेक्स्ट कोशन आता है गोवा मेरिटाइम कॉनकलेव का उदगाटन किस ने किया दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा अजीत डोबाल ने यानि की ओप्शन रहेगा ए रैट आंसर दोस्तों अजीत डोबाल भारत के रास्टिय सुरक्सा सलाकार है ये आप सभी को पता ही होगा चलिए नेक्स कोशन पर आते हैं दोस्तों नेक्स कोशन पर जाने से पहले में बता दू कि अगर आप अनकेडमी का कोर्स जोइन करने में इंटरस्ट रखते हैं और आपको जोइन करना है तो आपको कैसे जोइन करना होगा सबसे पहले आपको अनकेडमी लर्निंग अप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है उसमें अपना मोबाइल नंबर भरना है तो आप लोगिन हो जाएंगे फिर आपको अपना गोल सेलेक्ट करना है जहाँ पर लिखा railway exam अगर आप डियाडियो की तयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर CDS और FCAT वाली केटेगरी को चूज करिएगा बाकी बैंक वाले बैंक SSC वाले SSC और जहाँ पर enter referral code होगा वहाँ पर 1111 डाल देंगे apply की बटन पर क्लिक कर देंगे तो जो भी आपकी fees यहाँ पर होगी for example आपकी देखिए 2000 fees नहीं होगी for example बता रहाँ 2000 fees होगी तो उसमें आपको discount मिल जाएगा यह 1800 हो जाएगी यह code apply करने पर और यह सभी category के लिए होगा ठीक है आप उसका payment करेंगे उसके बाद आपको सारी classes मिलना स्टार्ट हो जाएगी सभी educators की कोई भी doubt आते है तो आप मे इसका सही answer रहेगा साथ समझोतों पर यानि की option C इसका सही answer रहेगा यह समझोते जल संसादन, युवा मामले, संस्किर्थी, सिक्सा तथा तथा तटिये निगरानी से संबंदित है ठीक है चले next question पर आते हैं देश के पहले प्लास्टिक से डीजल, रुपांतरन, सयंतर का उदगाटन कहां पर किया गया तो प्यारे दोस्तों इसका सही answer रहेगा मतुरा में और यूपी के मतुरा की सांसद हेमा मालनी है ये भी आपको पता होना चीए और हेमा मालनी ने ही इसका उदगाटन किया है य आंद्र परदेश उच न्यालने के नए मुख्यन्यादिस कोन बने है तो दोस्तों इसका सही answer रहेगा जे के महिसवरी यानि की option A is the right answer ठीक है आंद्र परदेश दोस्तों उच न्यालने जो है वो देश का सबसे नया यानि की 25 वा हाई कोर्ट है ये भी आपको याद रखना आंद्र परदेश उच न्यालने जो है वो 25 वा हाई कोर्ट है यानि की अभी करण्ट में कितना हाई कोर्ट है ये भी आपको पता चल गया 25 है नेक्स्ट हमारा question है विश्व पसु दिवस कब मनाया गया तो दोस्तों विश्व पसु दिवस मनाया जाता है 4 अक्टूबर को ये भी आपको याद रखना है दोस्तों नेक्स्ट हमारा question है किस देश ने ओपेक की सदश्यता चोड़ने का निर्णे लिया है तो किस देश ने ओपेक की सदश्यता चोड़ने का निर्णे लिया है इसका सही answer रहेगा इक्वाडोर बिल्कुल सही है यानि की option रहेगा B right answer दक्सिन अमेरिका देश इक्वाडोर जनवरी 2020 के सुरू में ही ओपेक की सदश्यता चोड़ चुका है ठीक है अलग हो चुका है ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट हमारा question है चिकित्सा के चेतर में नोबल पुरुसकार 2019 के लिए कितने विज्ञानिकों को चैन किया गया है तो मेरे प्यारे दोस्तों इसका सही answer रहेगा तीन को अब तीन में से किस-किस देश से हैं ये भी आपको पता नुचिए दो USA से हैं और एक बिर्टेन से हैं ठीक है चलिए तो next question पर आते हैं next हमारा question है देश का पहला E-कचरा क्लेनिक की सहर में खोला जाएगा तो देश का पहला E-कचरा क्लेनिक दोस्तों भोपाल में खोला जाएगा ये आपको याद रखना है इसके लिए भोपाल नगर निगम यानि की BMC और केंदर परदूसन नियंतरन बोर्ड यानि की CPCB ने साज़ेदारी की है next question पर आते हैं next हमारा question है विश्व कपास जिवस कब मना जाता है तो दोस्तों विश्व कपास जिवस मना जाता है 7 अक्टूबर को यानि की option रहेगा D right answer next हमारा question है एक समझोते के अनुसार भारत किस देश में तटिय निगरानी परणाली इस्थापित करेगा तो एक समझोते के अनुसार भारत किस देश में तटिय निगरानी परणाली इस्थापित करेगा तो बांगला देश इसका सही आंसर रहेगा बांगला देश मालदीव के बाद दूसरा देश है जहां भारत तटिय निगरानी परणाली इस्थापित करेगा ये भी आपको याद रखने है पांगल देश मालदीव के बाद दूसरा देश है जहां भारत 30 निगरानी परणाली इस्थापित करेगा याद रखीगा अच्छा कोशन है नेक्स्ट हमारा कोशन आता है भारतिय सेना ने 7 अक्टूबर से किस देश की सीमा पर हिम विजय नामक युद अभ्यास शुरू किया है दोस्तो इसका सही आंसर हैगा चीन यानि की ओप्शन B is the right answer इसका पहला चरण 7 से 10 अक्टूबर तक अउनाचल परदेश में आईजित किया जा रहा है ये भी आपको याद रखना है 7 से 10 अक्टूबर तक अउनाचल परदेश में पहला इसका जो चरण है वो आईजित हो चुका है next हम question पर आते हैं एक test match में सबसे ज़्यादा चक्के लगाने का record किसने बनाया है तो मेरे प्यारे दोस्तों इसका सही answer रहेगा बिल्कुल रोहित सर्मा ने दोस्तों रोहित सर्मा ने 13 चक्के सबसे ज़्यादा चक्के जो है इससे पहले वसीम अकरम के 12 चक्के थे एक test match में इससे पहले वसीम अकरम के 12 चक्के थे जो कि highest थे अब सबसे ज़्यादा चक्के रोहित सर्मा के हैं जिसने 13 चक्के लगाए हैं एक test match में तो काफी अच्छा है याद रखेगा और मेरे हिसाब से जो भी मैचिस देखते होंगे किर्केट के फैन हैं वो तो सभी को पता ही होगा ठीक है चले फिर next question पर आते हैं युनेस्को ने किस अभिनेत्री को सद्भावना राजदूत के रूप में नामित किया है दोस्तो इसका सही आंसर एगा है बिल्कुल या लितिजा उप्रेशियो बिल्कुल सही है यानि कि option D is the right answer दोस्तो या लितिजा एप्रेशियो जो है ये मेकसिको की रहने वाली है ये भी आपको याद रखना है कहा से हैं मेकसिको से बिल्कुल सही चलिए नेक्स कोशन पर आते हैं बीजिंग में आज चाइना उपन 2019 का किताब जीता है तो दोस्तों बीजिंग में आज चाइना उपन का किताब जीता है नाओमी ओसाका ने बिल्कुल सही ओप्शन B is the right answer नाओमी ओसाका दोस्तों जापान से है इन्होंने विश्व की नंबर वन एसले बार्टी को हराया है नाओमी ओसाका ने जापान से है और इन्होंने विश्व की नंबर वन जो एसले बार्टी है उनको हराया है चलिए नेक्स कोशन पर आते है चार से दस अक्टूबर 2019 को किस रूप में मनाया गया है दोस्तों ये भी आपको बताना होगा देखें October मंद की current affair पढ़ रहे हैं तो October मंद की October 2019 की कोई भी important current affair छुटेगी नहीं इस चीज से आप निश्चिंत रहेगा बस वीडियो देखना आपका काम है अच्छे से अच्छे questions और बनाना मेरा काम है ठीक है बिलकुल दोस्तों विश्व अंतरिक सप्ता के रूप में मनाया गया 4-10 October 2019 को ये आपको याद रखना है World Space Week 2019 की theme क्या थी ये भी आपको पता होना चीए तो दोस्तों World Space Week 2019 की theme थी The Moon Gateway to the Stars ये theme थी World Space Week 2019 की ये भी आपको याद रखना है चले नेक्स कोश्चन पर आते हैं जस्टिस अरूप के गोस्वामी किस उच न्याले के मुख्य न्यादिस बने है तो प्यारे दोस्तों इसका सही उत्तर रहेगा सिक्किम हाई कोट के यानि की option B is the right answer Next हमारा कोश्चन है सो अंतरास्टिय T20 मैच खेलने वाली पहली भारतिय बल्ले बाज सो अंतरास्टिय T20 मैच खेलने वाली पहली भारतिय बल्ले बाज कोन है बिल्कुल सही, very good, हर्मन प्रीत कोर इसका सही आंसर एगा हर्मन प्रीत कोर इसका सही आंसर एगा ये भी आप ऐसे compare करके भी याद रख सकते हैं और ये हर्मन प्रीत कोर ने और रोहित सर्मन ने भी 90-80 खेले हैं वैसे ये भी आप याद रख सकते हैं चले नेक्स कोशन पर आते हैं किसने जापान 2019 के पुरुस एकल का किताब जीता है तो ये तो आप सभी बताई देंगे नौवाक जोकोवीच बिल्कुल सही है नेक्स्ट हमारा कोशन है Justice M. मानिकुमार किस उच नयाले के मुख्य नयादीस बने हैं तो प्यारे दोस्तों केरल हाइकोर्ट इसका सही आंसर रहेगा केरल हाई कोड इस दा राइट आंसर ठीक है चले नेक्स कोशन पर आते हैं भारत को फ्रांस से पहला राफेल लडाकु विमान किस दिन सोपा गया था किस दिन प्राप्थ हुआ था ये आपको बताना है दोस्तो इसका सही आंसर रहेगा 8 अक्टूबर को ठीक है 9 अक्टूबर इसका सही आंसर रहेगा इसके लिए रख्षा मंतरी राजनाज सिंग्ग फ्रांस गए हुए है 8 अक्टूबर को भारतिय वायू सेना दिवस भी मना जाता है दोस्तो ये भी आपको याद अखना है इसके लिए राजनाच सिंग फ्रांस गए थे ठीक है जब ये सोपे गए थे और 8 अक्टूबर को ही भारतिय वायू सेना दिवस भी मना जाता है ये भी आपको याद रखना है भारतिय वायू सेना दिवस 8 अक्टूबर को मना जाते है दोस्तों याद रखेगा important question बन सकता है यहां से ठीक है especially defense exam के लिए I hope कि आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी as usual जैसे आपको पसंद आती है और आपने इस वीडियो को अभी तक like नहीं किया है तो फटाफट से like कर दीजे अपने दोस्तों के साथ में share कर दीजे जितने भी आपके study related group है आप support करेंगे त आपका फर्ज मनता है कि इस वीडियो को जितना हो सके share करके अपने दोस्तों तक पहुचाए क्योंकि मेरा मैं आपके लिए तभी कुछ अच्छा कर पाऊंगा जब आप मेरे मेरे को support करोगे यह ना चैनल को subscribe कर लिजे इसकी पीडियाप आप टेलिग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं सोरब सर्जी के search करने लेना टेलिग्राम पर आपको पीडियाप मिल जाएगी आप मुझे follow कर सकते हैं इस्टाग्राम पर इस्टाग्राम पर सर्च करके सोरब मलिक 17 के follow करेंगे तो मैं वहाँ पर आपको जो आप पूछोगे वही reply करूँगा क्योंकि Instagram पर मैं किसी भी एकजाम की ताहरी करने तो डिसकाउंट कोड जो रेफरेल कोड हमारा वह सोरब 11 अपलाई करना है आपको जब भी अनकेडमी पर कोई भी सब्सक्रिप्शन जोइन करेंगे इससे आपको मैक्सिमम डिसकाउंट मिल जाता है प्यार दोस्तों ठीक है तो आपको मैं ज चूज करने होगी CDS और FKET वाली उसके बाद get subscription पर क्लिक करना है जितने भी मंत का कोर्स लोगे उतना select करिए continue पर क्लिक कर दीजिए next आएगा enter referral code वहाँ पर डालना है यह 5400 हो जाएगी इस तरीके से आप payment करके अपनी सारी classes जोइन कर सकते हैं ठीक है और यह मेरा referral code है आप इसको यूज करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा और thank you so much अगर आप इसको यूज करते हैं thank you so much in advance फिर मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए take care वीडियो को के बहुत बहुत थन्यवाद आपका दिन सुभ हो